आप देखे रहे हैं Automag Channel मेरा नाम है आशिश कमार चौधरी और जैसे कि आपको पता है कि आजकल इंडिया में नियू मोटर विकल एक नाइट नाइंटीन जो है इंप्लिमेंट हो चुका है कुछ एक स्टेट को छोड़ कर जिसमें से हिमाचल भी एक है तो आजकल मैंने भी कि कुछ लोग, कुछ ट्राइवर्स जो कि प्राइवेट और टेक्सी और सारी मिलकर उनमेंसे उनकी एक टिमांड है कि हिमाचल जैसे एरियास में जो हिली एरियास होते हैं हिमाचल उतराखंड जैसे स्पेशल हिमाचल की वह बात कर रहे थे कि यहाँ पर सीट बेल्ट कंपल्सरी नहीं होना चाहिए हलंकि अभी जो यहाँ के अमिनिस्टर उनने ने कंफर्म कर दिया है कि बिदिन वन मन्थ ये रूल इंप्लिमेंट हो जाएगा ओवराल पर फिर भी कुछ ट्राइवर्स यही चीज़ बोर रहे थे कि यह सीट बेल्ट कंपल्सरी नहीं होना चाहिए जब उनसे पूछा गया क्यों तो उनने यह चीज़ कही कि जब एक्सिडेंट होता है गाड़ी टकराने के बाद जब खाई में जाती है तो उस दोरान सीट बेल्ट उनको थ्रूआउट खाई तक निच्छे तक कितने हजार फुट खाई तक निच्छे तक वो लेकर चली जाते है means उनको जब करने का मौका नहीं मिलता कुछ हद तक उनकी बात ठीक है बट overall यह सीट बेल्ट क्यों लगा कर रखनी चीए यह मैं आपको लास्ट में बताऊंगा तो इसी बात के उपर मैं एक चीज एक रिपोर्ट की बात करता हूँ कि 2017-18 में IIT मंडी के कुछ तीन-चार लड़कों ने एक रिपोर्ट तयार करी स्पेशली सीट बेल्ट के उपर और उन्होंने यह देखा कि हिमाचल में सबसे ज़्यादा अक्सिडेंट होते हैं और जब उन्होंने कंपैरिजन करा जर्मनी से तो जर्मनी में उन्होंने एक चीज नोटिस करी कि जर्मनी में 2015 में overall अक्सिडेंट, number of अक्सिडेंट की बात करे हैं तो वो थे 3010 और अगर स जिर्फ हिमाचल की बात करे हैं तो हिमाचल में number of अक्सिडेंट थे 3469 तो आंकड़ा जो डिफ्रेंस था यह बहुत कम था कि हिमाचल और एक पूरा एक कंट्री और एक स्टेट का जो डिफ्रेंस था वो बहुत कम था जर्मनी में इस चीज अक्सिडेंट काफी कम कर लिया और इसमें बहुत सारी बहुत सारी factors include हैं कि जर्मनी के roads अच्छे हैं जर्मनी के laws अच्छे हैं well developed country as compared to India as compared to हिमाचल तो वो चीज़ तो कहीं नहीं है फिर भी उन्होंने जब एक्सिडेंट देखा कि maximum city belt की बज़ा से यह चीज हो रही है तो उन्होंने एक सर्वे उन्होंन HRTC वाले और अपना जो driving instructor होते हैं driving schools के MVI वेगारा तो इनके साथ मिलकर इन्होंने एक real time survey करना शुरू किया तो उन्होंने एक चीज़ notice करी कि जो maximum जो हिमाचल में accident होते हैं उनके reason क्या रहते हैं तो बहुत सारे reason थे पर उसमें से तीन reason मैं आपको बताता हूँ पहला reason थ आपको पता है कि maximum curves है हमाचल में और जब overturning होती है या तो 55.3% accident है उसकी वज़ा से 55.3% head-on collision होता है direct impact कर जाना bumper to bumper टकराना गाड़ी तो उसमें 23.8% है जबकि तीसरा है side sweep दो गाड़ियां एकी lane में जा रही है और टकरा जाती है lane change करती है single load पे भी टकरा जाती है that is side sweep that is 10.9% तो यह तीन जो reason है यह सबसे major reason है accident होने के तो उन्होंने एक चीज और notice करी उन्होंने 365 vehicles पे एक test किया उन्होंने 365 vehicles को note के और उन्होंने देखा कि कितने लोगों ने seatbelt लगा रखी है तो driver के अगर बात करें तो only 38 vehicles के driver ने seatbelt लगा रखी ती जबकि 38 vehicles में से only two drivers ने sorry only two vehicles में driver और दूसरी तरफ जो passenger होता है front seat पे उन्होंने बोत ने सिर्फ दो गाड़ियों में seatbelt लगा रखी थी जबकि पीछे वाली seat पे किसी ने belt नहीं लगाई थी जबकि पीछे वाली seat पे भी belt लगानी चाहिए क्योंकि वह seat भी उसी गाड़ी के और same speed पे वह होई उस पे जो लोग बैठे हैं वह भी same speed पे चले हैं तो accident जब होगा तो उनको भी नुकसान लगबग उतना ही होगा तो कि अब बात करते हैं कि seat belt लगाना अखिर ज़रूरी है क्यों इतना तो सबसे पहले बात कर लों कि आजकर जो latest vehicle आती है और जिनमें air bag लगे होते हैं तो air bags में अगर आपने seat belt नहीं लगाई है तो air bag आपको safety के बजाए आपको उल्टा नुकसान करेंगे कैसे वो बाद म मैं explain कर दोंगा पर आपको इतना बता दूं कि अगर आपने seat belt नहीं लगाई है अलार्मिंग सिस्टम दिया जाता है गाड़ी में आजकल कि आपने seat belt नहीं है टोंटों करती रहती है कि आवाज लगाओ आप seat belt लगाओ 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 बड़ उसके भी तरीके ढूंड लि के साथ बंध कर रखेगा गाड़ी जब मोमेंटम में होती है तो आप भी आपकी body मोमेंटम में होती है गाड़ी जब एक फैस्टेंस अभूट आप ब्रेक लगाते है तकराती है तो गाड़ी की जो speed अर आप मोमेंटम में रहते है तो आपको staring के उपर एफ और a driver देना है उसके चंसी होते हैं कि वो फ्रंट बोनट पे अपना डैशबूर्ड बे गिर या शीशे से उचल कर बाहर हो जाए रियर पसंजक आई होता है कि दोनों तरफ की सीट से पीछे टकरा जाए या इदर उदर टकरा जाए तो बहुत सारी चीजों में आपस में टकराने से ये सीट बेल्ट आपको बचाती है अब बात कर रहे थे जैसे हिमाचल के ड्राइवर इस चीज को अपोज कर रहे थे कि सीट बेल्ट नहीं होनी चाहिए यहाँ पे नहीं होनी चाहिए क्योंकि खाई में गाड़ी गर जाती तो खाई में तो आपने seatbelt लगाई है, चाहिए नहीं लगाई है, doesn't matter वो तो आपको लेकर ही जाएगी, फिर उस case में भी आपको वो गाड़ी के अंदर बांद कर रखेगी, गाड़ी से बाहर throw out हो जाना that is most dangerous, और इसके अलावे जैसे आपने seatbelt लगाई, और दूसरा example में लेता हूँ कि अ लगाईगी और आपने seatbelt नहीं लगाई, आप steering के ऊपर गिरेंगे, कहीं भी गिरेंगे, आपको सर में लगाईगी, आपका mind का जो consciousness होता है, वो खतम हो जाता थोड़ी देर के लिए सोचने समझने की, अगर आपके सर में एकदम से लग जाती है, सोचने समझने की, हालत नह वाली है, तो in that meantime, आप buckle unlock कर सकते हैं, and you can jump from there, और अगर आपने seatbelt ही नहीं लगाई है, आपको सर फोड़ जाएगा, आपको सोचने की power नहीं रहेगी, और आप गाड़ी के साथ, आपको time ही नहीं लगेगा seat buckle खोलने का, और आप तो definitely उसके साथ गाड़ी के साथ खाई में जाएगे, तो ये चीज़ समझने की बहुत सरूरी है, okay, last but not least, मैं उन बच्चों के जो IAT के थे, उन मैं नाम लेना चाहूँगा, उनका जिननना ये report बनाई थी, एक नेहा मुठियान थे, IAT के, सिद्धान कुमार थे, रहूल सिंग थे, और आरियन कुमार थे, जिननों न क्ट्र ऐसक ने कुमार थे, सिंग थे, बच्द तू कुमार थे, इनने की ब sagt झाल, येकोर कंप एन्या और ये, उनका ने किसमार थे, और सक्तारा lुद